Hello friends, welcome to Amrita's daily life. आज मैं ब्रेड की दो रेसिपी शेयर करूंगी, बहुत झटपट बनने वाली और गेस्ट को भी आप सर्व कर सकते हैं या फिर छुट्टी के दिन अपने घर में बना के सबको खुश कर सकते हैं। तो ब्रेड की रेसिपी बनाने के लिए मैंने जो sandwitchrecipe बनाऊंगी उस उसको बोलते हैं korian egg cabbage sandwich. मैंने लिया है एक कैबेज और लिया है कैरेट। आप सब्ज़ी अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने दो ब्रेड स्लाइस लिया है, तो सैंडविच ब्रेड स्लाइस है। और अभी मैं पतला स्लाइस काट रही काट लिया है ये यहाँ पे कैबेज और कैरेट का। और एक जो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, एक ही अंडा यूज़ किया है। आप अगर ज़्यादा सैंडविच बना रहे हैं तो ज़्यादा अंडा यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने अभी इसमें सॉल्ट डालना है और मैं यूज़ मैंने यूज़ किया है पेपरिका पाउडर जो कैच का है। और आप ये नॉर्मल चिली फ्लेक्स पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, ये अपने आपके ऊपर। और ब्लैक पेपर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। तो तीखा कम या ज़्यादा जो आपको पसंद है उसी हिसाब से आप कर सकते हैं। अब सब सब कुछ जो मैंने लिया है इंग्रेडिएंट्स, सब्ज़ी और अंडा और उसके साथ जो मसाला, सबको अच्छे से मिक्स करना है। जैसे हम लोग ऑमलेट बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से ही हमें इसी सब्ज़ी, इसी सारे चीज़ों के ऑमलेट बनाना है। तो अभी पहले मैं ब्रेड ब्रेड जो लिया है दो स्लाइस, इसको मैंने पहले अच्छे से इसको मैं थोड़ा सा लाइट ब्राउन टोस्ट कर लूँगी, ठीक है। फिर मैंने बटर भी ऐड किया है तवे पर। अब ब्रेड को थोड़ा घुमा के इसको हल्के से चला लूँगी, दोनों तरफ ही सेंक लूँगी और उसको मैं अलग से रख दूँगी। मैंने यहाँ पे देखिए बड़ा वाला सैंडविच ब्रेड यूज़ किया है, तो इससे सैंडविच अच्छा बनता है। और मैंने जो सैंडविच बनाया है इसमें मैंने जो कॉर्नर का जो जो साइड वाला जो हिस्सा है ना, उसका कट नहीं किया है। और अभी ऑमलेट जो बस मैंने ऐसे ही बनाया है, जो ऑलरेडी पैन में बटर एडेड है उसी में मैं ऑमलेट बनाऊंगी। एक्स्ट्रा ऑयल मैंने ऐड नहीं किया है। आराम से आप कर सकते हैं नॉन स्टिकी पैन अगर आप यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए ये ऐसे सब्ज़ी डाल के आप जब ऑमलेट बनाओगे ना, ये बहुत टेस्टी बनता है। और आराम से एक प्रॉपर शेप दे दीजिए। तो ब्रेड का जो मैंने जो पीस है ना, उसका जो रेक्टेंगुलर शेप है, मैं उसी शेप को इसमें डाल रही हूँ ऑमलेट को। और देखिए अच्छे से बन भी गया है ये।
नॉन स्टिकी पैन होने के लिए हाँ ये बिल्कुल चिप मतलब ये चिपकेगा नहीं। और अभी ब्रेड के ऊपर जो मैंने बटर में ऑलरेडी टोस्ट कर लिया है, हल्का ब्राउन, अब इसमें मैंने थोड़ा सा मेयोनीज, वाइट वेजिटेरियन जो मेयो है ना, उसको मैंने ऐड कर दिया है। ज़्यादा नहीं अभी ऐड करना है, अभी थोड़ा सा। तो उसके बाद एग जो ऑमलेट बनाया है रेक्टेंगुलर, उसको मैंने सेट कर लिया। तो फिर ऊपर चीज़ स्लाइस, आप चीज़ आप ग्रेटेड चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं आपके ऊपर। मेरे पास ना ये स्लाइस चीज़ जो है वो फ्रिज में था तो मैंने यही यूज़ किया है। अभी मेयोनीज को भी मैंने ऊपर डाल दिया और थोड़ा सा जो normal hot and sweet tomato ketchup है उसको भी मैंने डाल दिया है। अभी जो दूसरा ब्रेड है ना, स्लाइस ब्रेड, उसको इसके ऊपर ऐड कर दिया है। अभी मैं इसको इक्वली हाफ कर लूँगी। ये जो सैंडविच है ना बहुत टेस्टी बनता है। हाँ, एक और चीज़ आप कर सकते हैं, आपके पास अगर लेटिस लीव्स अवेलेबल है, आप अंदर लेटिस भी ऐड कर सकते हैं। ये सैंडविच काफ़ी टेस्टी होता है, आप बिना ग्रिल किए इसको सर्व कर सकते हैं। ये बहुत सभी को बहुत पसंद आएगा। तो चीज़ आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये था जो Korean egg cabbage sandwich recipe, जो आप ब्रेकफास्ट में या फिर इवनिंग स्नैक्स में बच्चों को या गेस्ट को आराम से सर्व कर सकते हैं और सभी पसंद करेंगे। और ये बनाने के लिए कोई झंझट नहीं, बहुत झटपट कोई भी जो बिगिनर्स हैं ना वो भी बना सकते हैं। तो स्पेशली बिगिनर्स के लिए ये आज का जो मैं दो रेसिपी शेयर करूँगी। अभी मैं बनाऊँगी शाही टुकड़ा। तो मैंने लिया है फुल क्रीम मिल्क और 500 सौ एम एल मिल्क, इसको अच्छे से मैंने गाढ़ा कर लिया है, ठीक है। अभी मैंने लिया है जो ब्रेड, छोटा वाला ब्रेड, ये सैंडविच ब्रेड नहीं है। और इसको जो किनार का हिस्सा है ना, साइड वाला हिस्सा है, उसको मैंने अच्छे से उसको काट लिया है, काट लूँगी और उसको फेंकूँगी नहीं, उसको मैंने मैंने स्टोर करना है, क्योंकि आप इसको ना अपना ब्रेड क्रम के के लिए यूज़ कर सकते हैं नेक्स्ट कोई रेसिपी के लिए, तो इसको आप स्टोर कर सकते हैं। तो ये जो हिस्सा है इसको आप अलग कर लीजिए। और फिर मैंने यहाँ पे बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से मैंने इसको शो प्रेजेंट किया है, आप देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो कॉन्डेंस मिल्क है ना वो यूज़ किया है। बाज़ार में कई तरह के मिलते हैं, आप कुछ भी ब्रांड यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास घर में बनाया मलाई है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, कंडेंस मिल्क स्किप कर सकते हैं।
तो कंडेंस मिल्क मैंने यूज़ किया है तो उससे दूध और भी ज़्यादा जल्दी गाढ़ा हो जाएगा और ये बहुत टेस्टफुल भी बनता है। तो एक्स्ट्रा चीनी ऐड नहीं, ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि कंडेंस मिल्क ऑलरेडी स्वीटेंड है तो उसमें काफ़ी सारा शुगर रहता है। तो कोई गेस्ट आने वाला है, स्वीट डिश के तौर पे आप ये बना के सर्व कर सकते हैं। बिल्कुल पाँच मिनट रेसिपी है, क्विक, नो झंझट, कोई भी बना सकते हैं। तो अभी देखिए मैंने आराम से इसका साइड वाला सारा जो ब्राउन कलर का हिस्सा है ना उसको मैंने अलग कर लिया है। ये छोटा ब्रेड स्लाइस है तो इसको मैं ट्रायंगुलर शेप में आ, काट लूँगी। आप कोई भी शेप में काट सकते हैं, इसको सर्कुलर शेप में भी काट सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसको शेप दे सकते हैं। और इसके बाद इसको मुझे थोड़ा घी में स्लाइसेस को फ्राई कर लेना है। ज़्यादा कुरकुरे क्रिस्पी फ्राई नहीं करना है, हल्का ब्राउन तक ही फ्राई करना है। तो मैंने यहाँ पे भी नॉन स्टिकी पैन यूज़ किया है, हल्के से थोड़ा चम्मच भर ही घी यूज़ किया है। घी भी मैंने ज़्यादा नहीं डाला है क्योंकि मेरे पास बहुत सारा ब्रेड स्लाइस नहीं, मैंने छोटा थोड़े से ही क्वांटिटी में बना बना रही हूँ। तो अभी थोड़ा सा ही मैंने घी ऐड किया है, एक छोटा चम्मच। और इसमें मैं सारा जो ब्रेड स्लाइस है ना उसको अच्छे से दोनों तरफ का दोनों हिस्सा ही मुझे हल्का ब्राउन फ्राई कर लेना है और मैं इसको उठा लूँगी। और बहुत ही आसानी और बहुत ही क्विक रेसिपी। तो नेक्स्ट जो है ना प्रोसेस, बस उसी में ये मिठाई, ये स्वीट डिश बनके तैयार हो जाएगा। दूध ऑलरेडी गाढ़ा हो चुका है और कॉन्डेंस मिल्क डालने के लिए डालने डाल डाल के इसको और भी ज़्यादा आप गाढ़ा कर सकते हैं। और थोड़ा सा कंडेंस मिल्क का मैं गार्निश के लिए भी रख दिया है, वो भी यूज़ कर यू आप इसके ऊपर कुछ भी ड्राई फ्रूट्स अपने पसंद के अनुसार यूज़ कर सकते हैं। घर में जो भी मौजूद है, मेरे पास जो था मैंने वही यूज़ किया है। अभी देखिए ये हल्का ब्राउन तो हो चुका है सारा जो स्लाइसेस है। अब इसको मुझे निकाल लेना है, प्लेट में रख लेना है। मैंने ऐसे इसको प्रेजेंट कर लिया। आप आ, किसी मतलब जैसे आपको पसंद है आप उसी हिसाब से आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो अभी जो मिल्क है ना, जो गरम एकदम बिल्कुल गरम और गाढ़ा भी हो चुका है, उसको मुझे इसके ऊपर ऐड कर लेना है। तो मिल्क में ऑलरेडी मैंने कंडेंस मिल्क ऐड किया, थोड़ा सा मैंने शुगर ऐड किया है। शुगर आप अपने हिसाब से ऐड करना क्योंकि आ, कम या ज़्यादा वो अपने हिसाब से आपको डालना है, ठीक है। अभी देखिए इसके ऊपर मैं ये गर्मा गर्म दूध जो है ना, गाढ़ा दूध जो है इसको ऐड कर रही हूँ। धुआँ निकल रहे हैं, देख सकते हैं आप। और काफ़ी सारा मलाई भी है ऊपर। आ, बस अब जो इसको ये जो है ना, ये प्लेट को थोड़ा सा मुझे ढक के रखना है। बस दस मिनट आप ढक के रख दीजिए, पूरा सोक कर लेगा दूध को ब्रेड।
और बिल्कुल एक गाढ़ा टेक्सचर आ जाएगा। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बन के तैयार होता है ये स्वीट डिश। ऊपर से मैं थोड़ा सा कंडेंस मिल्क ऐड कर रही हूँ गार्निश के लिए और मैंने यहाँ पे चेरी यूज़ किया है। तो आप ड्राई फ्रूट्स कुछ भी आप अपना पसंद के अनुसार आप ऐड कर सकते हैं। इसको हम बोलते हैं शाही टुकड़ा। तो ये ब्रेड का दो रेसिपी आज मैंने अपने वीडियो में शेयर किया है। आप ये अपने गेस्ट को सर्व कर सकते हैं या फिर छुट्टी के दिन डेजर्ट के लिए बना सकते हैं, सबको पसंद आएगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ बने रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट कोई रेसिपी या फिर व्लॉग शो में। तो चलिए फिर आज की वीडियो इतना ही। बाय बाय। सब लोग अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए। सबको फेस्टिवल्स के, अपकमिंग फेस्टिवल्स के बहुत सारे प्यार और शुभकामनाएं।